बल्क में पैसा है तो एक बार पैसा लगाकर पैसे के ऊपर आप हर महीने ब्याज की राशि पा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे State Bank Of India में Monthly Income Plan के बारे में। जब भी Monthly Income Plan का जिक्र आता है तो सबसे पहले नाम जो है वो है जी पोस्ट ऑफिस का ही आता है। लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि आप किस तरह से State Bank Of India में Monthly Income Plan में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और जो पोस्ट ऑफिस से एक्स्ट्रा बेनिफिट जो है वो हासिल कर सकते हैं। सो टॉपिक आपको पता चल चुका है, तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारा वीडियो।
हाँ जी, तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप? मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त गगनदीप, आपके अपने फेवरेट चैनल GdTechy से। सो दोस्तों, टॉपिक आपको पता चल चुका है, तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारा वीडियो।
सो, सबसे पहले आप देख सकते हैं मैंने State Bank Of India की ऑफिशियल website ओपन की है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है जी, रेट ऑफ इंटरेस्ट को ही जानना है। तो देखिए नीचे मेन्यू में से मैं जैसे ही होम मेन्यू में से इंटरेस्ट रेट को सिलेक्ट करता हूं तो क्या हुआ जी, हमारे सामने एक नया वेब पेज खुल के आ गया। उसमें से मैं डोमेस्टिक टर्म डिपॉजिट पे आने के बाद domestic term deposit below R S two crore पे जैसे ही क्लिक करता हूं तो हमारे सामने जो रेट ऑफ इंटरेस्ट का टेबल है वो खुल के आ गया जी। तो सबसे पहले आपको इस बात का ध्यान रखना है, जब भी आप Monthly Income Plan लेना चाहें तो आपको एक ऐसा टाइम पीरियड और एक ऐसा रेट ऑफ इंटरेस्ट ढूंढना है जिसमें आपको सबसे ज्यादा बेनिफिट मिल सके। तो देखिए, अगर हम कम से कम लॉन्ग पीरियड की बात करें तीन से पांच साल के लिए, तो आप देखेंगे तीन से पांच साल के लिए जो रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें मिल रहे हैं State Bank Of India में, वो as compare to two years to less than three years कम ही मिल रहे हैं। सो, इसका मतलब है हम तीन से पांच साल की बजाय जो है वो दो से तीन साल के लिए, यानी कि लेस देन थ्री इयर्स की जो टाइम पीरियड है उसे चूज कर सकते हैं, क्योंकि उसमें जो हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहे हैं वो कितने हैं जी, जनरल पे seven point zero zero percent, senior citizens पे सेवन पॉइंट फाइव जीरो परसेंट। तो अब आप क्या कर सकते हैं, कम से कम दो साल के लिए Monthly Income Plan ले सकते हैं, क्योंकि आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो काफी बढ़िया मिल रहे हैं जी। तो अब आपको सबसे पहला जो बेनिफिट पता चल गया होगा बैंकिंग फील्ड का, वो है जी जो टाइम की मैक्सिमम लिमिट है वो नहीं है, क्योंकि पोस्ट ऑफिस में हमें कम से कम पांच साल के लिए इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है।
तो अब आपने रेट ऑफ इंटरेस्ट जान लिया, तो मैं सीधा ही मंथली इनकम कैलकुलेटर के ऊपर पहले चलता हूं। तो देखिए फ्रेंड्स, आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं मैंने मंथली इनकम कैलकुलेटर ओपन किया है, दस हज़ार रुपये फिल किए हैं सेवन पॉइंट फोर परसेंट के हिसाब से पाँच साल के लिए जो मंथली इनकम निकल के आ रही है वो है जी सिक्सटी वन रुपीज़, यानी कैलकुलेटर बिल्कुल एक्यूरेट कम कर रहा है जी। मैं इस कैलकुलेटर का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से भी इस कैलकुलेटर को यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे एक लाख रुपए से। एक लाख रुपए अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं सेवन पॉइंट ज़ीरो परसेंट के हिसाब से, यानी जर्नल के बिहाफ पर दो साल के लिए, तो क्या होगा जी, जैसे ही मैं कैलकुलेट करता हूं आप देखेंगे क्या हुआ जी, फाइव हंड्रेड एंड एटी थ्री रुपीज आपको जो है वो हर महीने मंथली इनकम जो मिलती रहेगी। इसके अलावा अगर आप सीनियर सिटीजन्स के बिहाफ पर इन्वेस्टमेंट करते हैं सेवन पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से, तो दो सालों के लिए आपकी जो मंथली इनकम होगी वो आपको कितनी मिलेगी हर महीने, सिक्स हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव रुपीज़, यानी छः सौ पच्चीस रुपये। ये तो रही बात एक लाख रुपए की। सो आगे बढ़ते हुए अगर हम बात करें तीन लाख रुपए की, देखिए दोस्तों अगर आप तीन लाख रुपए लगा देते हैं सेवन पॉइंट ज़ीरो परसेंट के हिसाब से दो सालों के लिए, तो क्या होगा जी, आपकी जो मंथली इनकम निकल के आएगी जनरल पे एक हज़ार सात सौ पचास रुपये होगी। और सीनियर सिटीजन्स की अगर हम बात करें तो देखिए क्या होगा जी, एक हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये जो है वो आपको मंथली इनकम मिल जाएगी। सो ये तो रही बात तीन लाख रुपए की। सो आगे बढ़ते हुए हम बात करते हैं, अगर आप छह लाख रुपए लगा देते हैं, देखिए अगर आप छह लाख रुपए लगा देते हैं सेवन पॉइंट ज़ीरो परसेंट के हिसाब से दो सालों के लिए, तो आपकी मंथली इनकम कितनी निकल के आएगी SBI में, तीन हज़ार पाँच सौ रुपये यानी पैंतीस सौ रुपये। और सेवन पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से जैसे ही हम कैलकुलेट करते हैं तो क्या होगा जी, तीन हज़ार सात सौ पचास रुपये आपकी जो मंथली इनकम है वो निकल के आ जाएगी जी। तो अब हम कंपेयर करते हैं पोस्ट ऑफिस की जो मैक्सिमम लिमिट है सिंगल अकाउंट पे वो है जी नौ लाख रुपए। देखिए नौ लाख के हिसाब से जैसे ही हम सेवन पॉइंट ज़ीरो परसेंट के हिसाब से कैलकुलेट करेंगे दो सालों के लिए, तो आप देखेंगे पाँच हज़ार दो सौ पचास रुपये आपको हर महीने मंथली इनकम के रूप में मिल जाएंगे। और अगर हम बात करें सीनियर सिटीजन्स की सेवन पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से, तो आप देखेंगे पाँच हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये जो है वो आपकी मंथली इनकम आ जाएगी जी। सो आगे बढ़ते हुए हम बात करेंगे बारह लाख रुपए की।
देखिए 12 लाख रुपए अगर आप लगा देते हैं 7.0 परसेंट के हिसाब से दो सालों के लिए, तो आपकी जो मंथली इनकम होगी वो कितनी होगी? सात हज़ार रुपये, यानी सात हज़ार रुपये हर महीने आपको मिलेंगे दो सालों के लिए। सो, अगर हम 7.5 परसेंट यानी सीनियर सिटीजन्स की बात करें तो देखिए दो सालों के लिए जैसे ही मैं कैलकुलेट करता हूँ सात हज़ार पाँच सौ रुपये यानी पचहत्तर सौ रुपये आपको हर महीने मिलते रहेंगे जी। सो, आगे हम बात करेंगे जो मैक्सिमम लिमिट है पोस्ट ऑफिस की, वो है जी पंद्रह लाख रुपए। तो अगर आप ज्वाइंट अकाउंट पे पंद्रह लाख रुपए पोस्ट ऑफिस में लगा सकते हैं तो SBI में अगर आप पंद्रह लाख रुपए लगाएंगे तो क्या होगा जी, हम देखेंगे 7.0 परसेंट के हिसाब से दो सालों के लिए हर महीने आठ हज़ार सात सौ पचास रुपये मिलेंगे। और अगर आप सीनियर सिटीजन्स के बिहाफ पर इन्वेस्टमेंट करते हैं 7.5 परसेंट के हिसाब से तो क्या हुआ जी, नौ हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपये जो हैं वो आपको हर महीने ब्याज के रूप में मिल जाएंगे। सो, अब जो है बैंकिंग फील्ड का सबसे बड़ा बेनिफिट आपको पता चलेगा वो है जी नो मैक्सिमम लिमिट, यानी कि आप जितना पैसा चाहे वो लगा सकते हैं। तो मैं 20 लाख की बात करता हूं कि अगर आप 20 लाख रुपए इन्वेस्ट कर देते हैं 7.0 परसेंट के हिसाब से दो सालों के लिए, तो आपकी जो मंथली इनकम है वो है जी ग्यारह हज़ार छः सौ छियासठ रुपये। और अगर हम 7.5 परसेंट के हिसाब से कैलकुलेट करें 20 लाख रुपए, तो क्या होगा जी, दो सालों के लिए हमें कितनी मंथली इनकम मिलेगी, वो मिल जाएगी जी बारह हज़ार पाँच सौ रुपये। सो देखा फ्रेंड्स, कितनी आसानी से हमने ये समझ लिया कि अगर आप Monthly Income Plan में इन्वेस्टमेंट करना ही चाहते हैं तो आप बैंकिंग फील्ड में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और एक्स्ट्रा बेनिफिट जो है वो as compare to post office हासिल कर सकते हैं। सो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपके मन में फिर भी कोई डाउट हो या आप कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हो तो आप हमें comment के माध्यम से पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई करने की कोशिश जरूर करूंगा। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही।